बारिश में भीगी हुई औरत के जब उसके कपड़ों में से अंग दिखने लगते हैं तो वो औरत बहुत ही ज्यादा आकर्षक लगती है। आज अगर आपका बुरा समय चल रहा है तो भरोसा रखिए और मेहनत कीजिए, आपका अच्छा समय भी जरूर आएगा। कुछ औरतें आईने के सामने निर्वस्त्र होकर अपने शारीरिक अंगों को निहारती हैं। बड़े स्तनों में दूध ज्यादा होता है क्योंकि बड़े स्तनों में मांसपेशियां ज्यादा होती हैं जो दूध उत्पादन में मदद करती हैं। एक हसीन सोने पे सुहागे जैसा होता है, जैसे कि अगर कोई सुंदर लड़की श्रृंगार कर ले तो वो और भी ज्यादा आकर्षक लगने लगती है। कुछ औरतें उन पुरुषों से संभोग करना पसंद करती हैं जो पुरुष शारीरिक तौर पर शक्तिशाली होते हैं और घोड़े की तरह संभोग करते हैं। कुछ महिलाओं को संभोग से ज्यादा रोमांस करना और मस्ती करना ज्यादा पसंद होता है। पतली कमर वाली औरत के साथ संभोग किया जाए तो संभोग करते हुए तेज झटके मारने से पुरुषों को बहुत ज्यादा आनंद मिलता है। दुखी होने पर इंसान कई बार भगवान को भी गालियां देने लगता है, पर खुद की गलती नहीं देखता। कुछ औरतें बहुत ही ज्यादा मतलबी होती हैं और वो अपना मतलब निकालने के लिए किसी भी हद तक जा सकती हैं। अगर आप स्त्रियों के पूरे जिस्म में उत्तेजना पैदा कर सहलाना होगा और अगर आप ऐसा करते हो तो ऐसा करने से स्त्री पूरी तरह से उत्तेजना से भर जाएगी। कुछ स्त्रियां अपनी किसी भी बात से बहुत जल्दी पलट जाती हैं। औरत की योनि को चाटना संभोग प्रक्रिया का एक अहम हिस्सा है। ऐसा करने से औरत को संभोग की चरम सीमा का आनंद प्राप्त होता है। अगर आप पहली बार संभोग कर रहे हो तो शुरुआत हमेशा रोमांटिक बातों से ही करना और फिर ऊपर से नीचे तक जीभ फेरना। ऐसा करने से स्त्री को अधिक से अधिक आनंद मिलेगा। दुनिया का हर एक इंसान हमेशा सुख, समृद्धि और खुशियां ही चाहता भोग करती है तो फिर और भी बहुत सारे गैर मर्दों से संभोग करने की इच्छा रखती है।